हावरूफीक्स सैमसंग गैलक्सी जैट्री कीप रिस्टार्टिंग आफ्टर अपडेट प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सभागरेब सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों अगर आपकी जो डिवाइस है आपकी जो सैमसंग की डिवाइस है वह अगर रिस्ट उल्लो कीजिए आपका प्रॉब्लम definitely fix हूजए टिक है क्योंकि दोस्तों यहां पर जो अपड kana के बाद प्रॉब्लम आ रहा है उसको सॉल्ण करने तरीका दोस्तों आपको यहां पर मिलने वाला है क्योंकि दोस्तों हमेशा जो है अपडेट एक सॉलूइशन रहते हैं लेकिन अपडेट करने के बाद ही प्रॉब्लेम शुरू होते तो आपको यहाँ पर दूसरा सॉलूइशन करना बहुत ही जरूरी है तो क्या सॉलूइशन करना चाहिए आए मैं आपको बता देता हूँ वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके आप बैल आइकोन को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पे सकाबाना चाते है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा और किसी भी प् ईसमें तरीका में बता अ तो आपका दूस्व शृतिंग अप चिक आ ठीक किजिए यहां यह फर दोस्तों आपको बेट्रि क्लिक करना अ त्री डॉट में क्लिक करना है और उसके बार ऑटोमेटिशन मोट आपको सेले करना है अगर यह सेटिंग इनेबल है तो इसको डिसेबल कर दें बेटरी सेवर बगरा दोस्तों आपने लगाया हुआ है तो उसको भी डिसेबल कर दें ठीक है उसके बाद चोटो चेक करके आप देख सकते अगर problem solve हो जाता है ठीग है अगर नहीं हो रहा है तो जनरल management पर जाएए स्क्रोल डाउन कीजिए reset पर क्लिक कीजिए और reset all settings पर क्लिक करके reset setting पर टेप करके mobile password भर के reset कर डिजे क्योंकि दूस्तों अगर कोई settings की वज़े से आपको यह प्रॉब्लम हो रहा है तो वह सेटिंग बाइडिफोल्ट हो जाएगा उसके बार आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा ठीक है लेकिन यहाँ पर अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आते हैं तो रिशेर ऑप्षिन पर जाएए फेक्टुरी डिटारी सेट को सेलेक किजि ठीक है अगर दोस्तो आप इंस्टेंटली रिशेट नहीं करना चाहतें तो अभी दोस्तो आप यहाँ पर क्या कर सकते आप थ्लिश्ट को क्लीन आप कर देखिए ठीक है मोबाइल इसस पेस को क्लीन अप किजिए बहुत सारे एप्स हैं उन्यूस एप्लिकेशन से टृडिल सब मुबायल को स्वीच ओफ करके देखिये ड फ्रसक्राइच के लिए वेट करें ठीक हैं तो आप यहीं कर सकते हैं या फिर अगर अगर आपको technician के मदद लेना है तो आप वो भी ले सकते हैं किसी भी सर्वेश सेंटर पर जाकी भी आप अपने mobile को शो करवा सकते हैं तो अगर दोस्तो अपडेट के बार ऐसा कुछ भी problem होते हैं अगर automatic restart होते रहते हैं तो आप ये सारे चीज follow कर सकते हैं ठीक है अमेद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो बसने होगा thanks for watching